Hello everyone, myself Dr. Vinod Sahu. हम लोग SEBI पढ़ रहे हैं, Security and Exchange Board Of India, और इस टॉपिक के अंतर्गत यह चौथा लेक्चर है। इस चौथे लेक्चर से पहले हम लोगों ने इस SEBI के इंट्रोडक्शन को पढ़ लिया है। SEBI के उद्देश्य क्या रहे हैं इनको भी हम लोगों ने पढ़ा है। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को भी देखा है। Functions of SEBI, rights and power of SEBI भी हम लोगों ने पढ़ लिया है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे रोल ऑफ SEBI, SEBI की क्या भूमिका है या SEBI की उपलब्धियाँ क्या रही है। तो चलिए शुरू करते हैं और स-, रोल ऑफ SEBI, SEBI की भूमिका को समझते हैं। SEBI अपनी स्थापना से ही, जब से SEBI की स्थापना हुई है प्रारंभ से ही कैपिटल मार्केट के जितने भी पक्षकार हैं, विभिन्न पक्षकारों को, अ, प्रभावी रूप से उनको नियंत्रित करने का और उनको रेगुलेट करने का काम करता रहा है। समय-समय पर इस SEBI एक्ट में बहुत सारे संशोधन भी किए गए हैं और उन संशोधन के कारण ही इनको बहुत सारी शक्तियां भी प्राप्त हो गई है। आज वर्तमान में ये काफ़ी शक्तिशाली संस्था के रूप में इसको जाना जाता है। अ, जो स्कंध विपणियां हैं, जो स्टॉक मार्केट है और जो भी जितने मीडिएटर्स हैं उनके कार्य व्यवहारों को SEBI ने एक दिशा निर्देश दिया है, एक, अ, उनको दिशा में अग्रसर करने का प्रयास किया है और उनके लिए एक गाइडलाइन जारी किया गया है। उनके उसी गाइडलाइन के हिसाब से ये जो भी मीडिएटर्स हैं और स्टॉक मार्केट हैं ये अपना काम करती हैं। अ, इससे पहले जो, अ, स्टॉक मार्केट में बहुत सारी कुरीतियाँ हुआ करती थी, जो, अ, प्रॉब्लम्स हुआ करते थे, जो डिस्प्यूट हुआ करते थे, उनका अंत हुआ है और अंततः जो इन्वेस्टर्स हैं उनके हितों की, उनके इंटरेस्ट की रक्षा हो रही है और यह पूंजी बाजार, अ, का जो है स्वस्थ विकास हो पा रहा है। अ, आगे इसमें बढ़ते हैं। अ, देखिए सबसे पहले लिखा है role of SEBI in primary market, मतलब प्राथमिक बाजार में SEBI की क्या भूमिका रही है, क्या उपलब्धियां रही है, इनको इन बिंदुओं के हिसाब से पढ़ेंगे। सबसे पहले इसमें देखेंगे to improvement in format of prospectus, जो प्रॉस्पेक्टस है उसके, अ, प्रारूप में क्या सुधार किया गया है, अ, सुधार में क्या भूमिका रहा है। दूसरा जो इसमें है to disclose of risk factor, मतलब जो भी जोखिम वाले घटक हैं, जो भी जोखिम फैक्टर हैं, उनको अब प्रकट करना अनिवार्य है। जो कंपनियां हैं उनको इस तरीके की जो घटनाएं हैं, जो घटक हैं, उनको अब क्लोज, डिस्क्लोज करना अनिवार्य कर दिया गया है। नेक्स्ट है to complete the allotment and listing, अ, जो अंशों के आवंटन और उसे सूचयन से संबंधित काम है उसको पूरा करने के लिए एक नए तरीके से रेगुलेशन बनाया गया है और उसी रेगुलेशन के हिसाब से, अ, जो कंपनियां हैं वो कार्य करती हैं।
To registration of mercantile bankers and other institution लिखा हुआ है, जो मर्चेंट बैंकर्स हैं और जो अन्य संस्थाएँ हैं उनके पंजीयन से संबंधित कार्य करती है, इसमें इसकी जो भूमिका है उस पर अध्ययन करेंगे। और टू प्रोटेक्ट ऑफ इन्वेस्टर, मतलब जो विनिवेशक हैं, जो निवेशक हैं, उनको किस तरीके से संरक्षण मिल रहा है, उस संरक्षण में SEBI की क्या भूमिका है, इस पे अध्ययन करेंगे। तो एक एक बिंदुओं को देखते हैं और समझते हैं। सबसे पहले to improvement in format of prospectus, प्रविवरण के प्रारूप में सुधार। अब पर्याप्त सूचनाएँ देने और प्रविवरण को अधिक पारदर्शी बनाने के हिसाब से SEBI ने एक प्रविवरण का प्रॉस्पेक्टस का नया फॉर्मेट तैयार किया है। उसी फॉर्मेट के हिसाब से अब कंपनियाँ जो हैं अपना प्रॉस्पेक्टस बनाती हैं और इसमें कुछ नए शीर्षकों को भी शामिल किया गया है, कुछ नए बिंदुओं को भी शामिल किया गया है, जिससे कंपनी को अधिक सही और व्यापक सूचनाएँ उपलब्ध करवाना पड़ता है। अब जो शेयर मार्केट है उसमें ये जो प्रॉस्पेक्टस जारी किया जाता है इन कंपनियों के द्वारा, इस प्रॉस्पेक्टस में अब बहुत सारी चीज़ें, कुछ नए शीर्षक भी शामिल किए गए हैं। कुछ इन नए शीर्षकों के कारण अब कंपनियों को अपनी जो सूचनाएँ हैं वो ज़्यादा अवेलेबल करानी पड़ती है, वो सामने वाले को बताना पड़ता है। दूसरा जो पॉइंट है to disclose of risk factor, जो जोखिम घटक हैं उनका प्रकट करना अब अनिवार्य कर दिया गया है। प्रत्येक कंपनी को अब जब वो शेयर इशू करती हैं उस समय या, या फिर कुछ नवीन ऐसे जो फैक्टर्स हैं जो रिस्क फैक्टर कहे जाते हैं, उन जोखिम फैक्टरों को अब अनिवार्य रूप से प्रकट करना होता है, जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इन्वेस्टर्स के हितों को प्रभावित किया करते थे, उनको इफेक्टेड किया करते थे। तो ऐसे जो जोखिम घटक हैं उनका प्रकट करा, करना अब अनिवार्य कर दिया गया है। To complete the allotment and listing लिखा हुआ है, अंशों के आवंटन व सूचीयन को पूरा करना। जो कंपनियाँ हैं, कंपनी के अंशों के आवंटन और उनका जो सूची बनाया जाता है दिए गए समय में पूरा करना, पूरा करने के लिए अब समय निर्धारित कर दिया गया है। उसी समय सीमा में इस काम को, आवंटन के काम को और सूचयन के काम को पूरा करना रहता है। और SEBI जो है इस संबंध में कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं, कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान किए गए हैं। जितने भी स्टॉक मार्केट हैं वो अब स्टॉक मार्केट की जो कंपनियाँ हैं अपने जो टोटल इशू होते हैं, कुल निर्गमन होते हैं, उसकी एक कुछ संपर कुछ परसेंटेज राशि जमा कराई जाती है और वह जो राशि है इसलिए जमा कराई जाती है ताकि जो अंशों के आवंटन और जो राशि वापस करने का या अंशों के संबंध में जो लिस्टिंग करने का काम है, अगर उसमें कोई देरी होता है, अगर उसमें कोई त्रुटि होता है, तो जो जमा की गई राशि है उसको जब्त करने का अधिकार जो है वो SEBI के पास रहता है। और इससे जो इन्वेस्टर्स हैं और जो आवेदन करता है, एप्लीकेंट हैं, उनको काफ़ी राहत मिल रही है।
अगला जो पॉइंट है, to registration of merchant bankers and other institution. जो मर्चेंट बैंकर्स हैं तथा जो अन्य संस्थाएँ हैं उनका पंजीयन अब करना अनिवार्य है। उनके पंजीयन में SEBI की जो महत्वपूर्ण भूमिका है। SEBI ने अब जो मर्चेंट बैंकर्स हैं, जो अधिगोपक कहे जाते हैं, जो निर्गमन प्रबंधक होते हैं, जो बैंकर्स होते हैं, अब इनका पंजीयन करना जो है SEBI में अनिवार्य कर दिया गया है। इनका जो प्रमुख उद्देश्य है निर्गमन को सही करना, उचित ढंग से निष्पादित करना भी रहा है तथा इस संबंध में अगर कोई त्रुटि है, कोई दोष है तो उस पर कड़ी से कड़ी निगरानी रखने का काम भी SEBI के द्वारा ही किया जाता है, SEBI की ही भूमिका है। अगला पॉइंट देखते हैं, टू प्रोटेक्ट ऑफ इन्वेस्टर, निवेशक को संरक्षण प्रदान करना। जो भी इन्वेस्टर्स हैं भारत में, जो निवेशक हैं, उनकी समस्याओं को, उनकी जो भी शंकाएँ हैं या उनकी जो भी शिकायतें हैं, उनके समाधान के लिए SEBI अब जो पूर्णतः सक्रिय है, काफ़ी एक्टिव है और इस बारे में बहुत अच्छा कार्य कर रही है। जो इन्वेस्टर्स हैं उनको अपने अधिकारों के प्रति समय-समय पर SEBI जागरूक करते रहती है और SEBI जो है इन आ, इनके लिए एक जो इन्वेस्टर संघ है उनका पंजीयन करना भी शुरू कर दिया है। इन्वेस्टर संघ का अब पंजीयन होना शुरू हो गया है। इसके अलावा जो निवेशक हैं उनको ट्रेनिंग देने का, उनको शिक्षित करने का और इस तरीके से उनको प्रोटेक्ट करने के लिए समय-समय पर बहुत सारी सूचनाएँ जो हैं वो प्रकाशित करने का काम SEBI के द्वारा किया जाता है। इस तरीके से आगे बढ़ते हैं तो दूसरा है role of SEBI in secondary market. इसके पहले हम लोग अभी देख रहे थे प्राथमिक बाजार में SEBI की क्या भूमिका है। अब देखते हैं कि सेकेंडरी बाजार में SEBI की क्या भूमिका है, सहायक बाजार में SEBI की क्या उपलब्धियां हैं, उसकी क्या भूमिका है। तो SEBI के प्रयासों से ही, जो SEBI का प्रयास है, इसी के कारण जितने भी स्टॉक मार्केट हैं वो उनकी जो कार्यप्रणाली है उसमें अचानक से परिवर्तन देखने को मिलता है। अब पहले जैसे ये काम नहीं करते हैं, अब इसमें बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिलता है। जो भी सेकेंडरी मार्केट है उसमें SEBI के कारण कुछ नई नई चीज़ें देखने को मिलता है। जैसे जो ब्रोकर थे, जो दलाल हैं, उनके रेगुलेशन, उनका रेगुलेशन तैयार करना, इसके अलावा इनसाइडर सौदों का नियमन करना, जो स्कंध विनिमय केंद्र हैं उनका निरीक्षण करना। अब जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं कंप्यूटराइज्ड स्क्रीन आधारित ट्रांजैक्शन लागू हो चुका है SEBI के कारण ही। जो स्कंध विनिमय केंद्र हैं उनका एक नेटवर्क तैयार कर लिया गया है। जो इन्वेस्टर हैं उनकी शिकायत से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण व्यवस्था की गई है। जो भी शिकायत है उनका तत्काल समाधान होने लगा है। लिस्टिंग संबंधित जो भी सौदे हैं उनके प्रकटीकरण को अब और अधिक व्यापक व्यापक बना दिया गया है। जितने भी स्टॉक मार्केट हैं उनके आ, उनके लिए अपने एक क्लियरिंग क्लियरिंग हाउस की स्थापना कर दी गई है। सभी जितने भी स्टॉक मार्केट हैं उनकी एक गवर्निंग बॉडी की व्यापक प्रतिनिधित्व अब SEBI में मिलने लगा है। तो ये जो पॉइंट हम लोग अभी बात कर रहे थे, ये सारा का सारा जो है वो सहायक बाज़ार की उपलब्धियाँ हैं। सहायक बाज़ार में SEBI की भूमिका के कारण ही ये सब कुछ संभव हो पाया है। तीसरा है achievement in the field of mutual fund. मतलब जो म्यूचुअल फंड है, पारस्परिक निधियाँ हैं, उस क्षेत्र में भी इनका रोल है, इनका भूमिका है या उपलब्धि कह सकते हैं। SEBI ने अब जो म्यूचुअल फंड हैं उनके रेगुलेशन से संबंधित या उनके नियंत्रण के लिए अब उनका रजिस्ट्रेशन भी करना अनिवार्य कर दिया है। अब पंजीयन कराना इसमें कंपलसरी हो गया है। SEBI ने पारस्परिक जो निधियाँ हैं, जो म्यूचुअल फंड हैं, उनके विज्ञापन से संबंधित भी अब नए नए विज्ञापन संबंधित भी अब आचार संहिता का निर्माण कर किया गया है। अब उसी आचार संहिता को ध्यान में रखते हुए जो म्यूचुअल फंड्स हैं उनका विज्ञापन किया जाता है। इनमें वो जो जनता है उन जनता को सभी जोखिम जितने भी जो रिस्क फैक्टर हैं उनको डिस्क्लोज़ करने का, प्रकट करने का, उनकी जो म्यूचुअल फंड है उनकी जो कार्यकलाप हैं उनको पारदर्शी बनाने के लिए अब बाध्य कर दिया है। मतलब जो क्रियाकलाप हैं और जो जोखिम फैक्टर हैं उनको प्रकट करना अब कंपलसरी है। जो क्रियाकलाप हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा पारदर्शी बनाने के लिए यह बोर्ड जो है वो बाध्य कर दी है। अब जो म्यूचुअल फंड हैं वो SEBI को कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएँ अनिवार्य रूप से भेजना पड़ता है। अब SEBI को ये कंपलसरी कर दिया गया है SEBI के द्वारा कि जो म्यूचुअल फंड हैं उन कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं को अनिवार्यतः भेजें। इसके पहले वाले जो रेगुलेशन था उसमें इस तरीके की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन SEBI के आने के बाद म्यूचुअल फंड्स के लिए यह व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट है regulation of portfolio management. Portfolio management से संबंधित जो रेगुलेशन है, जो नियमन है, इस संबंध में जो SEBI की भूमिका है, एक जानकी रमन समिति बनाई गई थी। जानकी रमन समिति ने अपनी जब तीसरी रिपोर्ट पेश की थी तो उसमें एक विशेष पॉइंट को हाईलाइट किया था। वह विशेष पॉइंट था कि जो विदेशी बैंक हैं उन विदेशी बैंकों द्वारा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट स्कीम का दुरुपयोग किया जा रहा है, व्यापक रूप से उसका दुरुपयोग किया जा रहा है। और ये जो दुरुपयोग हो रहा है इसमें जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी हित संरक्षण की दृष्टि से ये जो है काम नहीं करते थे और उसके कारण जो है।
इसी समिति की रिपोर्ट को ध्यान में रखते हुए अब जो पोर्टफोलियो मैनेजर्स हैं उनके लिए भी SEBI ने पंजीयन आरंभ कर दिया है। मतलब अब जो पोर्टफोलियो मैनेजर्स हैं उनका भी पंजीयन कराना अनिवार्य कर दिया गया है। इस नियमावली में यह भी कहा गया है कि जो पंजीकरण के लिए व्यक्ति हैं या जो फर्म है उनकी हैसियत कम से कम अब 50 लाख की होनी चाहिए। अगर 50 लाख की हैसियत है तभी वो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कर सकता है। इस संबंध में जितने भी निवेशक हैं, इन्वेस्टर्स हैं, उनसे जो प्राप्त होती है धनराशि उसका उपयोग जो है पोर्टफोलियो मैनेज मैनेजरों के द्वारा जो बिलों की कटौती है उस हेतु नहीं किया जा सकता है। मतलब इसमें यह स्पष्ट किया गया है कि जो बिलों की कटौती से संबंधित हैं उनमें इस इस राशि का प्रयोग नहीं किया जाएगा। इस नियमावली में यह भी निर्देश दिया गया है, ये भी एक बात और स्पष्ट किया गया है कि जो भी पोर्टफोलियो मैनेजर हैं वो प्रतिभूतियों से संबंधित किसी भी तरीके का मिथ्या बाजार की संरचना नहीं करेंगे। साथ ही इनके मूल्यों के को तोड़ तोड़ मरोड़ कर या फिर उसको किसी भी तरीके से हेर फेर करके उसमें किसी भी तरीके का छेड़खानी नहीं करेंगे, उसमें प्रतिभागी नहीं बनेंगे। नेक्स्ट देखते हैं achievement in venture capital finance stock. Venture पूंजी वित्त व्यवस्था में आ, ये achievement in venture capital finance है, वेंचर पूंजी वित्त व्यवस्था में उपलब्धियाँ। SEBI ने इस इनके नियमन से संबंधित भी बहुत सारे प्रावधान जारी किए गए हैं, जिसमें इनके पंजीयन से संबंधित, विनियोगों की शर्तों जो रही उनसे संबंधित, और कह सकते हैं कि जो कंपनी प्रबंध प्रबंधन और रिकॉर्ड और लेखा पुस्तकें की जो बुक हैं उनको रखने की व्यवस्था, जितने भी दोषी वेंचर कैपिटल्स हैं उन कंपनियों का निरीक्षण करना, कंपनियों के निरीक्षण से संबंधित, उनके अनुसंधान से संबंधित और उनको दंडित करने के अधिकार से भी, दंडित करने का जो भी अधिकार है अब SEBI के पास है। अगला है stock broking regulation. Stock broking नियमन, जितने भी दलाल हैं या जो उप दलाल कहे जाते हैं, जो ब्रोकर्स हैं या जो उप ब्रोकर्स कहे जाते हैं, इनका भी पंजीयन अब SEBI के द्वारा अनिवार्य कर दिया गया है। पहले इनका पंजीयन अनिवार्य नहीं होता था, लेकिन SEBI के आने के बाद इनका जो पंजीयन है वह अनिवार्य कर दिया गया है। इससे जो शेयर मार्केट है और जो स्टॉक एक्सचेंज सेंटर हैं उसमें काम करने वाले जो व्यक्ति हैं, उनका काम करने वाले जो भी व्यक्ति हैं उनका प्रभावी नियंत्रण रखा जा सके, इसी उद्देश्य से इनका जो है पंजीयन कराना अनिवार्य कर दिया गया है।
इसके पंजीयन के लिए SEBI ने अब योग्यताएँ और कुछ फीस और कुछ बेसिक रिसोर्सेज की आवश्यकताएँ भी निर्धारित की है। कुछ बेसिक चीज़ें भी अब इसमें शामिल किया गया है। इनके जो क्रियाकलाप हैं, इनके द्वारा जो किए जाने वाले कार्य हैं, उनके व्यापक अनुसंधान के लिए इनके द्वारा जो रखा जाने वाला रिकॉर्ड है, जो भी लेखा पुस्तकें रखती हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स ये रखती हैं, उनकी जांच पड़ताल करना, उनकी जब्तीकरण करना और समय-समय पर उसमें आवश्यक संशोधन कराने का जो अधिकार है वो SEBI के पास ही है। अगला जो बिंदु है इसमें देखिए, इन्वेस्टर इंटरेस्ट प्रोटेक्शन। तो जो निवेशक हैं उनकी निवेशक हित संरक्षण उपाय भी SEBI की भूमिका के अंतर्गत आता है। वास्तव में हम लोग देखते हैं तो जो SEBI की स्थापना का मुख्य उद्देश्य है, जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए जो मध्यस्थ हैं और जो निर्गमन कंपनियां हैं, मैं इस विचारधारा के प्रति उनको जागरूकता स्थापित करने के लिए या फिर जागरूक करने के उद्देश्य से SEBI अपने प्रकाशन में जो भी दोषी कंपनियां हैं या जो उदासीन कंपनियां हैं जो अच्छे से कार्य नहीं कर रही हैं, उनका नाम प्रकाशित करती है। जब नाम प्रकाशित करती है तो जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनको पता चलता है कि कौन कंपनी दोषी है, कौन उदासीन है, कौन अच्छा काम कर रही है। तो इस तरीके से जो इन्वेस्टर्स हैं उनके संरक्षण के लिए भी SEBI अपना महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। SEBI जो है ये जो इन्वेस्टर्स हैं और जो मीडिएटर्स हैं, इनके द्वारा कोई भी संभावित जो धोखेबाजी है उससे भी सचेत करने का जो काम है, इन्वेस्टर्स को जो सचेत करने का काम है, वो SEBI के द्वारा ही किया जाता है। अगला जो पॉइंट है, इसके अलावा कुछ अन्य भूमिकाएं भी हैं SEBI के। अन्य भूमिकाओं में जैसे अब डेरिवेटिव्स व्यापार का प्रारंभ शुरू हो गया है। इसके पहले डेरिवेटिव्स व्यापार का प्रारंभ नहीं हुआ करता था, इसकी अनुमति अब मिल गई है। सर्किट ब्रेकर प्रणाली लागू कर दिया गया है मार्केट में। शेयर मार्केट में सर्किट एक ब्रेकर प्रणाली होता है, इससे इसको अब लागू कर दिया गया है। ये ये जो प्रणाली है ये आज इस समय वर्तमान में अधिक विश्वसनीय माना जाता है। और इस तरीके से जो SEBI का भूमिका है ये आज मार्केट में काफ़ी बड़ा है, इसका कद भी काफ़ी बढ़ा है और इसके कारण जो इन्वेस्टर्स हैं अब खुल के इन्वेस्ट करते हैं और इस तरीके से अपना पूंजी लगाते हैं मार्केट में। इसका ये जो हम लोग पढ़ रहे थे रोल ऑफ SEBI, इसका कंक्लूज़न ओवरऑल हम कह सकते हैं कि जो कैपिटल मार्केट है, पूंजी बाजार है, जिसमें प्राइमरी और सेकेंडरी दो मार्केट हैं, इन दोनों मार्केट में SEBI की जो है महत्वपूर्ण भूमिका है। SEBI इन दोनों मार्केट में, बाज़ारों में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। SEBI ने जो दिशा निर्देश बनाया है, जो मार्गदर्शन बनाया है, मार्गदर्शक बनाया है, इसी दिशा निर्देश और मार्गदर्शक को ध्यान में रखते हुए जो प्राथमिक बाज़ार हैं उसमें जो इन्वेस्टर हैं, निवेशक हैं, उनका विश्वास बढ़ा है। प्राथमिक बाज़ार में अनेक जो उपलब्धियाँ हुई हैं उनके चलते कई महत्वपूर्ण सुधार भी किए गए हैं। अब जो इन्वेस्टर्स हैं, जो नियोक्ता हैं, वो झूठे और भ्रमपूर्ण और कपटपूर्ण इस तरीके का प्रविवरण जारी नहीं कर सकते। इसके लिए प्रॉपर रेगुलेशन बनाया गया है। उस रेगुलेशन को ध्यान में रखते हुए अब जो इन्वेस्टर्स हैं उनको काफ़ी राहत मिलता है। अगर कोई एम्प्लॉयर जो विनियोजक होते हैं, विनियोक्ता जो होते हैं, उनके लिए कई तरीके के दंड, सज़ा या जुर्माने का भी प्रावधान रखा गया है। SEBI ने इसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण कदम उठाया है। दूसरी तरफ जो द्वितीयक बाज़ार है, जो गौण बाज़ार है, उसमें भी SEBI ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उनके नियमन से संबंधित, उनके कार्यकलापों से संबंधित उनको नियंत्रित करने का काम जो है SEBI के द्वारा किया जाता है। जो दलाल हैं, जो उप दलाल हैं, जो ब्रोकर हैं, उनकी जो अनवांटेड एक्टिविटीज़ रहा है उनके लिए बहुत कड़े, बहुत कठोर कानून भी बनाया गया है। कुछ सुधार कार्यक्रम भी बनाए गए हैं। जो सहायक बाज़ार में बाज़ार निर्माता होते हैं, जो आंतरिक व्यापार, इंटरनेट व्यापार, स्कंध विपणियों के आधुनिकीकरण और डेरिवेटिव्स व्यापार, डीमैट्स है, विनियोक्ता शिकायत प्रकोष्ठ है, ये सब चीज़ बनाकर नए नए जो सुधारात्मक उपाय हैं उनको अपनाया गया है। इसके साथ ही जो विदेशी संस्थागत विनियोजक हैं उनके लिए भी अनेक सकारात्मक निर्णय अब लिए गए हैं, जो SEBI के महत्वपूर्ण उपलब्धियों या फिर महत्वपूर्ण भूमिकाओं में शामिल किया जाता है। SEBI के इसी भूमिका से जो हमारा पूंजी बाजार है, कैपिटल मार्केट आज बहुत मजबूत है, मजबूत हुआ है और उन इसमें काफ़ी पारदर्शिता भी आई है। तो कह सकते हैं कि ये जो SEBI है, इसके आने से हमारा जो पूंजी बाजार है काफ़ी सुदृढ़ हुआ है, काफ़ी सशक्त हुआ है। इस तरीके से हमारा यह वीडियो लेक्चर चौथा कंप्लीट होता है। अगले वीडियो में हम लोग कुछ एमसीक्यूज़ देखेंगे। जो हमारा सिलेबस है M.Com का, इस M.Com के सिलेबस के हिसाब से हमारा जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसके हिसाब से हमको कुछ एमसीक्यूज़ भी देखने हैं। तो अगले वीडियो में हम इसके एमसीक्यूज़ देखेंगे। Thank you.